Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट ncert बुक, ncert एग्जाम्पल और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक आपको कंप्लीट थ्योरी और सॉल्यूशंस के साथ प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ में अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको तैयारी करवा रहा है एनटीएसई एग्जाम और ओलंपियाड एग्जाम्स की भी। 100% फ्री एजुकेशन, कोई सब्सक्रिप्शन फीस आपको यहाँ पे नहीं करनी, ना ही कोई कूपन कोड अप्लाई करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो में हम कवर कर रहे हैं क्लास 6 स्टूडेंट्स आपके लिए चैप्टर नंबर 2, और चैप्टर नंबर 2 है आपका whole numbers. एक बहुत प्यारा चैप्टर, और जो सीरीज आप वॉच कर रहे हैं, जो वीडियो आप देख रहे हैं, ये सॉल्यूशन वीडियो है। किसके लिए? तो ये है Multiple Choice Questions की सॉल्यूशन वीडियो। एमसीक्यू पैटर्न आप इसमें देख रहे हैं, तो 20 क्वेश्चंस मैं कवर करूंगा, जहां पे पूरे के पूरे 20 क्वेश्चन सिर्फ एमसीक्यू वैरायटी आपको देखेंगे। स्कूल टेस्ट, स्कूल एग्जाम में आपको 5 मार्क्स, 4 मार्क्स में ये वैरायटी देखने को मिलती है। तो आपको यहाँ पे एमसीक्यूज जो स्कूल लेवल पे देखने को मिलते हैं स्कूल एग्जाम में, वो पैटर्न मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। क्लियर? इससे पहले पूरी उम्मीद करता हूं कि आपने चैप्टर नंबर 1 नोइंग अवर नंबर्स बहुत अच्छे से सॉल्व कर लिया होगा। तो चलिए चैप्टर नंबर 2, और इससे भी पहले आप थ्योरी लेक्चर को वॉच करिए। Questions, number of questions NCERT exemplar से ऑलरेडी आपको सॉल्व करवा के दे दिए गए हैं। आपके लिए कंप्लीट ncert बुक कंप्लीट है, तो इस चैप्टर की कंप्लीट थ्योरी और ncert बुक के कंप्लीट एक्सरसाइजेस को वॉच करना ना भूलें। क्लियर? तो चलिए पहला सवाल जो इस एमसीक्यू वैरायटी से आपके लिए इस चैप्टर में बन सकता है वो कुछ इस प्रकार का पैटर्न हो सकता है। The largest 5 digit number having 3 different digit. आपको कुछ ऑप्शन दिए हैं और आपसे कहा है ये सारे जो ऑप्शन हैं इनमें ये नंबर्स 5 डिजिट का यूज होके बने, मतलब 5 डिजिट का नंबर है। 98978, 99897, 99987, 98799। तो ये चारों के चारों नंबर्स में आप देखेंगे 5 डिजिट्स का यूज किया है। इन सब में जो लार्जेस्ट, द लार्जेस्ट 5 डिजिट नंबर, अब अगर आप ध्यान से देखें तो मैक्सिमम स्टूडेंट यहाँ गलती ये करते हैं कि वो जैसे ही देखते हैं द लार्जेस्ट 5 डिजिट नंबर, तो वो लार्जेस्ट 5 डिजिट नंबर सोचते हैं ये है। देखिए लार्जेस्ट 5 डिजिट नंबर की अगर मैं बात करूं तो वो ये है, लेकिन इसको आप ऑप्शन में कहीं नहीं देखेंगे और बच्चे यहीं पे कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन की हिंदी ये बोल रही है कि जो लार्जेस्ट 5 डिजिट का नंबर है, ठीक है, इनमें वो 3 डिफरेंट डिजिट्स के कॉम्बिनेशन से बना है, 3 डिफरेंट डिजिट्स का यूज किया गया है। तो 3 डिफरेंट डिजिट्स का यूज किया गया है। अगर आप यहाँ पे लार्जेस्ट नंबर देखें तो आपको यहाँ पे जो लार्जेस्ट नंबर दिखेगा वो आपको दिख रहा है ट्रिपल नाइन एट सेवन।
ठीक है, और ट्रिपल नाइन एट सेवन के बाद आपको दिख रहा है double nine eight nine seven. तो ये दोनों यहाँ पर लार्जेस्ट हैं, ये सबसे लार्जेस्ट है, उसके बाद इसका यूज है, और उसके बाद अगर आप लार्जेस्ट देखते हैं तो वो ए ऑप्शन है और फिर लास्ट में डी ऑप्शन। तो ये तो इन सब में सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है, ठीक है। अब ये कह रहा है द लार्जेस्ट फाइव डिजिट नंबर जिसमें तीन डिफरेंट डिजिट्स का यूज किया गया है वो इनमें कौन सा है। तो तीन डिफरेंट डिजिट का जो यूज हमने किया है, आप देखिए यहाँ पे नाइन का यूज हमने किया, एट का यूज हमने किया, अगेन यहाँ पे सेवन का यूज किया और फिर नाइन आया है, एट के बाद नाइन आया है, तो तीन डिजिट तो है यहाँ पे। अगर इसमें देखिए तो नाइन भी है, एट भी है, सेवन भी है, अगेन थ्री डिजिट्स दिख रहे हैं डिफरेंट। यहाँ पे भी नाइन एट सेवन तीन डिजिट्स का यूज किया है, नाइन एट सेवन तीन डिजिट्स का यूज किया है। अब इनमें लार्जेस्ट क्या है, तो इनमें लार्जेस्ट अगर मैं देखूं तो वो सिर्फ सी ऑप्शन मुझे दिख रहा है। जब मैं ये बोलूंगा कि triple nine eight seven is the largest among them all, इन सब में से जो लार्जेस्ट है वो है triple nine eight seven, nine ninety nine thousand nine hundred eighty seven, ये अपने आप में लार्जेस्ट नंबर है, ठीक है, जहां पे मैंने तीन डिफरेंट डिजिट्स का यूज किया, नाइन का यूज किया, एट का यूज किया, सेवन का यूज किया। क्लियर है? तो मैं कहूंगा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है सी ऑप्शन। मुझे कमेंट बॉक्स में जो बताइएगा, कोई डाउट है जो पूछेगा। तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी ऑप्शन, ग्रीन टिक भी देखिए हमारा सी ऑप्शन पे आया। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है the difference between 85 and the number obtained by reversing the digit. एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट ये कह रहा है डिफरेंस बताइए किसका, एक नंबर है आपके सामने 85 और अगर इसके डिजिट्स को मैं रिवर्स कर दूं, अभी वंस डिजिट पे 5 लिखा हुआ है, टेंस प्लेस पे 8 लिखा हुआ है, अगर मैं डिजिट्स रिवर्स कर दूंगा तो ये नंबर बन जाएगा 58। अब जो 5 वंस प्लेस पे था वो आ गया टेंस प्लेस पे और जो 8 टेंस प्लेस पे था वो चला गया वंस प्लेस पे, और इन दोनों का अगर डिफरेंस देखता हूं तो आंसर क्या आएगा, तो 15 में से 8 गए, यूनिट प्लेस पे आएगा 7, 8 ने कैरी दिया होगा, ये हुआ 7, 7 में से 5 गए, ये हुआ 2। तो आप देखेंगे कि 85 और 58 का जो डिफरेंस आ रहा है वो आ रहा है 27। आपका आंसर है यहाँ पे सी ऑप्शन। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है सी। चेक कर लेते हैं क्या सी है, तो यस ग्रीन टिक भी हमारा सी ऑप्शन पे हमें दिख रहा है। मूव करिए क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, ये कह रहा है the natural numbers along with zero.
सारे नेचुरल नंबर्स, देखिए नेचुरल नंबर्स किनको कहते हैं, डेफिनेशन बहुत क्लियर होनी चाहिए। नेचुरल नंबर्स बेसिकली उनको कहा जाता है जब हमारी काउंटिंग वन से स्टार्ट होती है, one two three four five and so on. सारे पॉजिटिव नंबर्स जब हम वन से काउंटिंग स्टार्ट करते हैं, जब फिजिकली हम चीजों को काउंट कर सकते हैं, तो काउंटिंग नंबर्स को हम नेचुरल नंबर्स कहते हैं। ये कह रहा है the natural numbers along with zero, अगर नेचुरल नंबर्स के साथ मैं जीरो को भी इंक्लूड कर लूं तो form the collection of whole numbers. इस तरह के ग्रुप को हम whole numbers कहते हैं। यहां पे क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है ए ऑप्शन। क्लियर है? तो डेफिनेशन बहुत क्लियर होनी चाहिए। काउंटिंग नंबर्स किनको कहते हैं, काउंटिंग नंबर्स के साथ जब जीरो को इंक्लूड कर लिया जाए तो क्या कहते हैं, तो सारे काउंटिंग नंबर्स को हम नेचुरल नंबर्स कहते हैं। जब काउंटिंग नंबर के साथ जीरो को इंक्लूड कर लिया जाता है काउंटिंग के अंदर, तब वो बन जाते हैं whole numbers. Clear? Comment box में जो बताइए, आपको हर एक छोटी छोटी बात मैं एक्सप्लेन करता हुआ चल रहा हूं। आपको भी जब क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करेंगे तो आपको ये थ्योरी नॉलेज होनी चाहिए, और ये थ्योरी नॉलेज कंप्लीट तरीके से इस चैप्टर की मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूं। तो ncert बुक की जो थ्योरी मैंने आपको दी है उसको वॉच करना ना भूलें। Magnet brains डॉट कॉम ये वेबसाइट का नाम है। आप जब वेबसाइट पे वीडियोस को वॉच करेंगे तो एक अरेंज मैनर में आपको सारी वीडियोस मिलेंगी। क्लियर? आप वहां पे आइए, इस चैप्टर को वॉच करिए, वहां पे कंप्लीट थ्योरी, आपकी ncert बुक के सॉल्यूशन, आपके ncert एग्जाम्पलर बुक के सॉल्यूशन सब आपको अवेलेबल है। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। इसका आंसर चेक कर लेते हैं। तो A option, yes, question number three में है ए ऑप्शन। मूव कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है, देखिएगा। ये कह रहा है find the value of this. आपको एक पूरी एक्सप्रेशन लिख के दिया, आपको कुछ नंबर्स के बीच में आपको प्रोडक्ट और एडिशन लगा के दिया हुआ है। देखिए 297 मल्टीप्लाई हो रहा है 17 के साथ और फिर ये चीज ऐड हो रही है अगेन 297, ठीक है, मल्टीप्लाइड विद 3 के साथ। अब देखिएगा यहां पे आप लोगों ने पढ़ा है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ कहता है कि डिस्ट्रीब्यूट करना आना चाहिए, और आप जब इस स्टेटमेंट को देखेंगे तो 297 17 को डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है और 297 3 को डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है। तो इन दोनों में से अगर मैं 297 को कॉमन ले लूं, बाहर ले लिया, तो इनके पास बचेगा 17 प्लस 3। मैथमेटिक्स में ब्रैकेट का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। देखिएगा 17 को जब 3 में ऐड करूंगा तो ये हुआ 20, और मुझे अब 20 को मल्टीप्लाई करना है 297 के साथ।
और ये आप मल्टीप्लाई करके आंसर दे दीजिए। तो two into seven is fourteen, two into nine is eighteen, nineteen, nineteen का nine carry one, five ninety four और ये जीरो यहाँ लग गया। तो आंसर आएगा five thousand nine hundred forty, five thousand nine hundred forty, that means आपका आंसर यहाँ पर ए ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर है ए। छोटी वीडियो है, पूरा लास्ट तक वॉच करिए सो that आपको ये twenty questions different different varieties कहां से बन सकते हैं, ये क्वेश्चंस मैंने आपको एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ समझाए। क्लियर? देखिए ग्रीन टिक भी हमारा ए ऑप्शन पे आया। मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है द स्मॉलेस्ट होल नंबर, जो सबसे छोटा होल नंबर है। होल नंबर का मतलब होता है सारे काउंटिंग नंबर्स के साथ, सारे काउंटिंग नंबर्स के साथ जब जीरो को भी इंक्लूड कर लिया जाता है तो इस ग्रुप को हम whole numbers कहते हैं। और इन whole numbers में जो सबसे छोटा डिजिट है, जो सबसे छोटा नंबर है, वो जीरो है। मैं कहूंगा यहाँ पे बी ऑप्शन आपका आंसर है। The smallest whole number is zero. Clear? तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर बी है। चेक कर लेते हैं। यस, बी पे ही हमारा टिक भी आया। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है? तो what are the three consecutive predecessor of seven double zero one zero. Predecessor, जब ये वर्ड यूज हो रहा है प्रीडिसर, देखो डिक्रीज हो रहा है, डिसीजर बोल रहा है ना, डिक्रीज हो रहा है। डिक्रीज हो रहा है का मतलब यहां पे आपको माइनस वन करते हुए पीछे जाना है। तो अगर आप नंबर देखते हैं सेवन डबल जीरो वन जीरो, तो इसका प्रीडिसर है माइनस वन, तो इसके बाद का जो नंबर आएगा वो आएगा सेवन ट्रिपल जीरो नाइन। इसमें अगर माइनस वन करता हूं तो इसके बाद वाला नंबर आएगा सेवन ट्रिपल जीरो एट, और इसमें अगर माइनस वन करता हूं तो इसके बाद वाला नंबर आएगा सेवन ट्रिपल जीरो सेवन। अब आप देखिएगा सेवन डबल जीरो वन जीरो तो आपको दिए थे, इसके तीन प्रीडिसर पूछ रहा है, तो तीन प्रीडिसर एक, दो और ये तीन। ऑप्शन में देखिए ये आंसर कहां दिया है, तो सात हजार नौ, sorry seventy thousand nine and seventy thousand eight and seventy thousand seven. तो seventy thousand nine, seventy thousand eight and seven thousand seven, ये गलत है, ट्रिपल जीरो आना चाहिए था यहाँ पे। क्लियर? तो जल्दबाजी में ए ऑप्शन टिक करके मत आ जाना। आगे देखिए seven triple zero nine, seven triple zero eight, seven double zero one zero, again गलत है। Seven triple zero nine, seven triple zero eight, seven triple zero seven, मैं कहूंगा इसका आंसर है सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ में आंसर है आपका सी।
क्लियर? चलिए, प्रीडिसेसर का मतलब माइनस वन करना है और थ्री कॉन्जिक्यूटिव मतलब लगातार कॉन्जिक्यूटिव। तो यहाँ पे देखिए आंसर सी आ रहा है, तो लगातार पीछे साइड में काउंटिंग करनी है। तो सात seventy thousand nine, seventy thousand eight, seventy thousand seven, ये हमारा जवाब है। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद आइए क्वेश्चन नंबर सेवेंथ क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ कह रहा है कि आप ट्वेल्व और थर्टी फाइव का प्रोडक्ट बताइए। अब देखिए ये क्वेश्चन दिया क्यों है, ट्वेल्व और थर्टी फाइव, कई बच्चे जल्दबाजी में थर्टी फाइव को ट्वेल्व के साथ मल्टीप्लाई करते हैं और आंसर देकर आ जाते हैं। अब देखो एमसीक्यू है तो कर सकते हो, लेकिन अगर ये क्वेश्चन दो मार्क्स में सब्जेक्टिव में आ जाता तो इस क्वेश्चन को करने के लिए तरीका फॉलो करना है। आप लोगों ने पढ़ा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, दैट मीन्स ट्वेल्व जो है वो मल्टीप्लाई हो रहा है किसके साथ, थर्टी फाइव के साथ। तो इस थर्टी फाइव को क्या मैं लिख सकता हूं, थर्टी प्लस फाइव। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ कहता है कि अगर कोई दो चीजों का एडिशन के बाहर कोई नंबर लिखा है तो वो नंबर इन दोनों एडिशन वाले नंबर्स को डिस्ट्रीब्यूट होगा। दैट मीन्स ट्वेल्व थर्टी को भी डिस्ट्रीब्यूट होगा और ट्वेल्व फाइव को भी डिस्ट्रीब्यूट होगा। क्लियर है? तो यहां पे इस तरीके का आपका ग्रुप फॉर्मेशन हो जाएगा, ये हो गया। और ट्वेल्व इंटू थर्टी, तो यहां पे आप देखेंगे ये आ जाएगा twelve into three that is thirty six, और ये वाला जीरो तीन सौ साठ ऐड होगा किसके साथ, तो ये होगा ऐड फाइव इंटू टू इज टेन, टेन का जीरो कैरी वन सिक्सटी के साथ, और ये आंसर आएगा तीन सौ नब्बे, और सॉरी तीन सौ नब्बे नहीं, ये आएगा four twenty. Sixty plus sixty is बारह, तो one twenty, one twenty plus three hundred is four twenty. मैं कहूंगा इसका आंसर है सी ऑप्शन फोर ट्वेंटी। क्लियर? तो ये तरीका आपको बेसिकली वो यहाँ पे सिखाना चाह रहा है। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का यूज करो। अब हम आ गए सिक्स्थ क्लास में, तो सिक्स्थ क्लास में हमें लॉज और प्रॉपर्टीज बहुत अच्छे तरीके से आनी चाहिए। क्लियर? चीजें मल्टीप्लाई करना आसान हो जाती हैं। तो यहां पर ये आपका आंसर है फोर ट्वेंटी। आंसर चेक कर लीजिए, yes C option, green tick भी यहीं पर ही है। मूव करिए, क्वेश्चन नंबर एट्थ क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन नंबर एट्थ आपसे कह रहा है the difference between the smallest three digit number, जो सबसे स्मॉलेस्ट तीन डिजिट का नंबर है, देखिएगा स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर, और ये स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट का नंबर है आपका स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर, तो स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर है हंड्रेड, तीन डिजिट है, हंड्रेड अपने आप में सबसे छोटा तीन डिजिट का नंबर है। तो the difference between the smallest three digit number and the largest two digit number, अगर मैं यहां पे देखूं तो लार्जेस्ट टू डिजिट नंबर ये है 99, हंड्रेड में से 99 गए, डिफरेंस निकालना है ना, तो आंसर आएगा वन। तो यहाँ पे पॉजिटिव वन, बी ऑप्शन आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर है बी, चेक कर लीजिए, यहाँ पे बी आंसर है तो यस, देखिएगा ग्रीन टिक भी हमारा बी ऑप्शन पे हमें दिख रहा है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ क्या कह रहा है देखिएगा, what is the quotient of 64 divided by 1। देखिए 64 को अगर मैं 1 से डिवाइड करता हूं तो 64 को अगर मैं 1 से डिवाइड करता हूं तो 164 टाइम्स इज 64, आपका रिमेनिंग पार्ट आ जाएगा 0। तो यहां पे कुल मिला के ये चेक करना चाह रहा है, क्या आपको ये पता है डिवाइजर किसको कहेंगे, डिविडेंड किसको कहेंगे, क्वोशेंट किसको कहेंगे, रिमाइंडर किसको कहेंगे। तो बाहर जिससे आप डिवाइड कर रहे हैं ये कहलाता है डिवाइजर, ठीक है, जिसको डिवाइड कर रहे हैं वो कहलाता है डिविडेंड, और जिससे वो डिवाइड हो गया उसको कहते हैं हम क्वोशेंट। ये हमारा जवाब होता है हमेशा। और इस चीज को करने में अगर कुछ रिमेनिंग पार्ट बचा तो ये जो नीचे आता है ये खिलाता है रिमेनिंग पार्ट, मतलब रिमाइंडर। क्लियर है? आपसे पूछा था 64 डिवाइडेड बाय 1 क्वोशेंट क्या होगा, तो क्वोशेंट होगा 64, डी ऑप्शन। क्लियर है? तो यहां पर आपसे बस वो सिक्स क्लास में इस क्वेश्चन को दे सकता है ये चीज चेक करने के लिए, क्योंकि मिक्स्ड फ्रैक्शन आप पढ़ेंगे आगे, ठीक है, अभी भी पढ़ा आपने सिक्स क्लास में, तो मिक्स्ड फ्रैक्शन अगर ये नॉलेज होती है तो बहुत अच्छे से समझ आता है। क्वेश्चन नंबर टेंथ देखिएगा, क्वेश्चन नंबर टेंथ क्या कह रहा है, तो ये क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर है D option. Question number tenth कह रहा है ये आपको एक एक्सपेंशन फॉर्म दिया है, नंबर कौन सा है, किस नंबर का एक्सपेंशन फॉर्म है। तो देखिए थ्री टेन थाउजेंड से जब मल्टीप्लाई होगा तो ये टेन थाउजेंड वाली प्लेस पे, इसलिए ये जो थ्री है ये टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे ये आ जाएगा थर्टी थाउजेंड। डन, थ्री के बाद चार जीरो प्लस सेवन के साथ आएंगे यहाँ पर तीन zero, thousand, seven thousand added with nine hundred place पे होगा तो इसलिए nine hundred added with zero tens place पे तो ये शून्य हो जाएगा प्लस, और फोर वंस प्लेस पे है तो ये फोर आया। इसका आंसर क्या आएगा, तो आंसर आएगा देखिएगा थ्री सेवन, तो थ्री सेवन और ट्रिपल जीरो में नाइन हंड्रेड तो थ्री सेवन नाइन जीरो फोर, ये आपका आंसर है thirty seven thousand nine hundred and four, thirty seven thousand nine hundred and four, hundred and four, तो thirty seven thousand nine hundred and four ये आपका सी आंसर देगा। इस चीज का एक्सपेंशन फॉर्म लिखा है। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर है थ्री। क्लियर? चलिए तो यहाँ पे सी ऑप्शन देख लेते हैं, green tick, yes. Question number tenth के सी ऑप्शन पे हमारा टिक भी हमें मिला। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ कह रहा है आप इस पैटर्न को स्टडी करो। पैटर्न क्या दिया है, तो देखिए वन को जब मैं एट से मल्टीप्लाई कर रहा हूं और फिर प्लस वन कर रहा हूं तो ये आंसर मुझे नाइन दे रहा है। इसी की जगह अगर मैं वन के आगे टू को इंक्रीज कर देता हूं, ठीक है, मैंने नंबर आगे आगे सीरीज बढ़ाता जा रहा हूं। देखो ट्वेल्व को जब मैं एट के साथ मल्टीप्लाई करूंगा और यहां पे प्लस टू कर दूंगा तो इसका आंसर हमें 98 देखने को मिलेगा। अब ये कह रहा है कि नेक्स्ट स्टेप, अगर ये पैटर्न आपको समझ आ रहा है तो इसकी नेक्स्ट स्टेप क्या होगी। नेक्स्ट स्टेप देखना, देखिए वन और टू तो था, एक यहाँ पे डिजिट और बढ़ेगा। देखिए वन के बाद टू आया, टू के बाद थ्री आएगा, तो यहाँ पे 123 को एट और एट फिक्स है तो एट एडेड विथ ये नंबर बढ़ता जा रहा है, तो वन टू थ्री कॉन्जिक्यूटिव लगातार नंबर अगर मैं आगे देखता हूं कॉन्जिक्यूटिव, मतलब मैं बोलना ये चाह रहा हूं कि वन प्लस के बाद फिर प्लस वन करने के बाद प्लस टू किया नेक्स्ट स्टेप में, सेकंड स्टेप में, थर्ड स्टेप में मैं प्लस थ्री करूंगा, तो इसका आंसर क्या आएगा। अब इसको सॉल्व करके टाइम मत वेस्ट करिएगा। आप देखिए नाइन, नाइन के बाद उसके पीछे उल्टा एट, फिर यहां पे आएगा नाइन एट और इसके बाद इससे छोटा प्रीडिसेसर सेवन आएगा। तो मैं कहूंगा कि इसके बाद ये वाली स्टेप आनी चाहिए अगर मैं पैटर्न सही पकड़ रहा हूं तो, ठीक है। तो ये देख लेते हैं, ये हमारे ऑप्शन में दिया है, तो 123 multiplied with 8 plus 3 will give you 987। A option हमें पहला ही दिख गया। क्लियर? तो पैटर्न पहचानना है, पैटर्न पहचानना आना चाहिए। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का है आंसर ए। देखते हैं आंसर ए है क्या। यस, देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का आंसर ए आया। मूव करिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की तरफ। टोटल 20 क्वेश्चन है, छोटी वीडियो है, पूरा लास्ट तक वॉच करो, आपको फायदा मिलेगा। कमेंट बॉक्स में जो बताओ, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करना ना भूलें, लाइक जरूर करिए क्योंकि टीचर का मोटिवेशन वहीं से बढ़ता है, एक चीज। दूसरा ये कि जो बीच में हमारा कम्युनिकेशन गैप है, ये चीज यहाँ पे समझ आ जाता है जब आपके लाइक्स मिलते हैं और आप जब कमेंट्स करते हैं तो समझ आ जाता है कि यस कम्युनिकेशन गैप नहीं है, ठीक है, आपको डायरेक्ट मेरी बात समझ आ रही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ क्या कह रहा है? ये कह रहा है number of whole numbers between 38 and 68। ये कह रहा है अगर मैं 38 से 68 के बीच में देखता हूं तो कितने whole numbers हैं, number of whole numbers between 38 and 68। Between कहां से लेके कहां तक, 38 से लेके 68 तक। तो 38 और 68 के बीच में कितने नंबर हैं, काउंट करना चालू करो। तो देखो 38 के बाद अगर मैं काउंट करूंगा तो 39 और 40, दो नंबर ये, 40 से लेके 50 तक ये 10 नंबर होंगे, 50 के बाद 60 तक ये आपके 10 नंबर होंगे, तो 10 नंबर यहाँ, 10 नंबर यहाँ, तो ये आपके 20 नंबर हो गए, ठीक है। दो नंबर्स यहाँ पे 39 और 40, और फिर ये आएगा आपका 39 से 40, ठीक है, तो ये दो नंबर हो गए, तो 39 40, फिर 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 10 नंबर हो गए। और फिर 50 के बाद 51 से 60 तक 10 नंबर, और 60 के बाद 61 से लेके 68 तक ये हैं आपके 8 नंबर और। तो कितने नंबर्स आए, ठीक है। अब 68 तक नहीं, हमें देखना है इन बिटवीन, तो 67 तक। तो हमने गिनती चालू की थी 39 से 67 पे आके स्टॉप कर रहे हैं, तो 8 ना होके यहाँ पे 7 होंगे। क्लियर? यहाँ पे देखिएगा ये आएंगे आपके 10 प्लस 10 20, 27, 28, 29, तो डी ऑप्शन। यहाँ पे 29 whole numbers होंगे जो कि 38 और 68 के बीच में आ रहे हैं। क्लियर है? तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का आंसर है डी ऑप्शन। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 देखिएगा। The value of 25 into twenty into five, again property का यूज करना है, तो 25 इंटू ट्वेंटी इंटू फाइव अगर मुझे करना है तो मुझे दो चीजें ऐसी ढूंढनी है जो एक कंप्लीट नंबर बना दे। तो अगर मैं 20 इंटू फाइव करता हूं तो देखिए ये हो जाएगा 100, और 100 को बहुत आसान है मल्टीप्लाई करना 25 के साथ, तो यहां पे हमारा आंसर आएगा 2500। तो मेरा फाइनली आंसर आ गया 2500। देखिए कितना आसान है, 25 इंटू वन इज 25, ये दो जीरोस लग गए तो 2500 मेरा आंसर है सी ऑप्शन। क्लियर है? तो यहाँ पे अगेन ये प्रॉपर्टी सिखाती है, प्रॉपर्टी कहती है अगर तीन या चार नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है तो दो या तीन नंबर ऐसे ढूंढो जो एक कंप्लीट नंबर फॉर्म कर दे, 10 बना दे, 100 बना दे, 1000 बना दे, और उसको आप जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये करना आसान हो जाएगा। क्लियर? तो आंसर है इसका क्वेश्चन नंबर 13 का सी आंसर। यस, देखिए ग्रीन टिक भी हमारा सी ऑप्शन पे हमें दिख रहा है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पे। क्वेश्चन नंबर 14 देखिएगा। 14 कह रहा है कि अगर मैं जीरो को 5 से डिवाइड करूंगा, अगर जीरो को 5 से डिवाइड करूंगा तो मेरा आंसर जीरो आएगा। अगेन ये प्रॉपर्टी सिखाई है कि जीरो फाइव से डिवाइड करने पे जीरो आता है, बट अगर जीरो से किसी को डिवाइड करेंगे तो ये चीज नॉट डिफाइंड कहलाती है, ये पॉसिबल नहीं है मैथ्स के अंदर।
ठीक है, तो कोई भी नंबर जीरो से डिवाइड नहीं हो सकता, बट जीरो किसी भी नंबर से डिवाइड हो सकता है। तो इसका आंसर जीरो आएगा, B option. Value of zero divided by five is zero. Check कर ले, green tick, yes, B option पे हमें दिख रहा है। अगेन 14 क्वेश्चंस हम कर चुके हैं, छोटी वीडियो है, मैं पूरी उम्मीद करता हूं आप लास्ट तक वॉच कर रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 के बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे, और जल्दी जल्दी आंसर दीजिए आप मुझसे पहले कमेंट बॉक्स में। यहां पे ये कह रहा है अगर 36 फ्लैट्स की कीमत, अगर 36 फ्लैट्स की कीमत कितनी है, तो ये इतनी बड़ी वैल्यू है 68 251500। तो आप बताइए हर एक फ्लैट की कीमत कितनी है। अब यहां पे यूज होगा यूनिटरी मेथड, पहली चीज, और दूसरी चीज का यूज होगा डिविजिबिलिटी रूल। इतने बड़े नंबर को डिवाइड करना है 36 से। यूनिटरी मेथड कहता है जब आपको बड़ी वैल्यू पता है, आपको अगर छोटी पता करनी है तो आप डिवाइड कर दीजिए, और अगर आपको एक की वैल्यू पता है, आपको ज्यादा के बारे में पता करना है तो मल्टीप्लाई करिए। तो यहाँ पे डिवाइड होगा, यहाँ पे 68 251500 को मैं डिवाइड करूंगा 36 से। डन। अब यहाँ पे सेकंड चीज का जो यूज होगा वो है आपका डिविजिबिलिटी रूल। इतना बड़ा नंबर क्या 36 से डिविजिबल है? तो सबसे पहले तो आप देखिए क्या ये दोनों नंबर 6 से डिविजिबल है, तो 6 इंटू सिक्स तो 36 होता है, ये 6 से डिविजिबल है। और क्या ये 6 से डिविजिबल है? तो इसके लिए आप ये चेक करिए क्या ये 2 और 3 से डिविजिबल है, तो इसका यूनिट प्लेस 0 है, यस ये 2 से डिविजिबल है। और क्या ये 3 से डिविजिबल है? तो इन सब डिजिट को जल्दी से ऐड कर लीजिए। 6 plus six is twelve, fourteen, fourteen plus two is sixteen, sixteen plus one is seventeen, seventeen plus ten is twenty seven। तो 27 3 के टेबल में आता है, 2 से भी डिविजिबल है, 3 से भी डिविजिबल है, तो ये डायरेक्टली 6 से डिविजिबल होगा। ठीक है, तो इसके बाद का जो स्टेप आएगा वो आएगा डिनोमिनेटर में 6, 6 इंटू सिक्स इज 36, और ये 6 से कटेगा तो 6 one time six, six again one time six, twenty two, six three times is 18। ठीक है, बचा 4, 45, 6 के टेबल में 45, तो 6 7 टाइम्स इज 42, बचा 31, 31 6 5 टाइम्स इज 30, बचा 15। ठीक है, तो यहाँ पर आपने कुछ गलती की है, देख लेते हैं। यहाँ पे 6 into seven is forty two, six into eight is forty eight, तो क्या कुछ गलती है? देखिए 6 one time six, six one time six, बचा 12, again 6 2 times is 12, तो यहाँ पे थ्री ना आते हुए सिक्स वन टाइम से सिक्स, ठीक है, बचा कितना एट, सिक्स वन टाइम से सिक्स ट्वेंटी टू, तो सिक्स थ्री टाइम से eighteen, six four times is twenty four, six three times eighteen सही किया था। तो ये है ट्वेंटी टू में से एटीन गए फोर्टी फाइव, सिक्स के टेबल में फोर्टी फाइव, तो सिक्स सेवन टाइम्स होता है फोर्टी टू, बचा थर्टी वन, सिक्स फाइव टाइम्स होता है थर्टी, बचा फिफ्टीन, तो सिक्स के टेबल में फिफ्टीन आता है क्या? नहीं, तो सिक्स टू टाइम्स इज ट्वेल्व, बचा thirty, six five times is thirty and zero. देखिए ये नंबर तो सिक्स से डिवाइड हो गया। अगेन क्या ये पूरा नंबर सिक्स से डिविजिबल है? चेक कर लेते हैं। ये टू से तो डिविजिबल है, थ्री से डिविजिबल है क्या? तो one plus one two, two plus three five, five plus five ten, ten plus seven seventeen, seventeen plus two is nineteen, nineteen plus five is twenty four. Yes, three से भी डिविजिबल है, ठीक है। तो ये सिक्स से फिर डिविजिबल होगा और इसको काटने पे एक फ्लैट की कीमत आ जाएगी, कितनी आएगी? तो सिक्स वन टाइम से सिक्स, ग्यारह में से छह गए, तो ग्यारह में से छह गए, यहाँ पे आपका बचेगा पाँच, फिफ्टी थ्री, और सिक्स नाइन टाइम्स, तो six eight times is forty eight, बचा fifty seven, six nine times is fifty four, fifty seven में से फिफ्टी फोर गए तो यहाँ पे बचा thirty five, six five times is thirty, बचा fifty two, six eight times is forty eight, forty eight तो यहाँ पे बचा चार, फोर्टी फाइव, तो सिक्स नाइन टाइम्स फोर्टी फाइव ना, तो सिक्स सेवन टाइम्स इज फोर्टी टू, बचा thirty, six five times is thirty. Answer आएगा one eight nine five eight seven five, D option. तो इतने रुपीस का एक फ्लैट होगा, अट्ठारह lakh, eighteen lakh ninety five thousand eight hundred seventy five, ये एक फ्लैट की कीमत है। क्लियर? आंसर है डी ऑप्शन। चेक कर लें, देखिएगा। यस, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर है डी। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखते हैं, ये क्या कह रहा है। द प्रीडिसेसर ऑफ वन लाख, एक लाख का प्रीडिसेसर क्या होगा? देखिए एक लाख का मतलब है कि यहां पर एक के बाद पांच जीरोस, तो वन लाख ये सबसे स्मॉलेस्ट मैं कहूंगा सिक्स डिजिट नंबर है, स्मॉलेस्ट सिक्स डिजिट नंबर। इसका प्रीडिसेसर क्या होगा, मतलब इसमें से माइनस वन करना है, तो ये आंसर आएगा double nine double nine nine, the largest five digit number. तो यहां पे आंसर है बी ऑप्शन। डन। तो इसका आंसर है बी, प्रीडिसेसर माइनस वन करना है, सक्सेसर पूछते तो प्लस वन करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर है बी। देखिएगा बी है क्या? यस, यहां पे बी पे ग्रीन टिक आ गया। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को देख लेते हैं।
What is the predecessor of natural number one? देखिए क्लियरली बोला है आपके पास एक काउंटिंग नंबर है, एक नेचुरल नंबर है। इस नेचुरल नंबर वन का कभी कोई प्रीडिसेसर नहीं होता, नेचुरल नंबर का नहीं होता। डन। तो नेचुरल नंबर सबसे स्मॉलेस्ट वन से चालू होता है, तो काउंटिंग नंबर में जो सबसे छोटी वैल्यू है वो है one. Natural number, the smallest natural number is one. One का प्रीडिसेसर नहीं है, तो मेरा आंसर है डज नॉट एग्जिस्ट। ये आपको थ्योरी लेक्चर में सिखाया गया है। नेचुरल नंबर वर्ड बोला था इसलिए वन का प्रीडिसेसर जीरो है, सिर्फ वन बोलते प्रीडिसेसर पूछते तो जीरो है। लेकिन आपको ये याद होना चाहिए, ये अच्छे से थ्योरी लेक्चर को अटेंड करिए, वहां पे आपको ये चीज़ समझाएंगे, समझाई हुई है कि वन नेचुरल नंबर वन का जो सबसे छोटा स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर है उसका प्रीडिसेसर पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ पे डज नॉट एग्जिस्ट। यहाँ पे मेरा आंसर है D option. Yes, question number seventeen का आंसर डी आया। क्लियर? क्वेश्चन नंबर एटीन को देखिएगा, तो क्वेश्चन नंबर एटीन कह रहा है the number of distinct prime factors of the largest four digit number. देखिए ये क्या पूछना चाह रहा है, ये पूछना चाह रहा है कि पहली बात तो लार्जेस्ट फोर डिजिट नंबर क्या है। अगर मैं देखूं तो लार्जेस्ट फोर डिजिट नंबर है डबल नाइन डबल नाइन, ये अपने आप में लार्जेस्ट फोर डिजिट नंबर है, ठीक है। इसके प्राइम फैक्टर्स क्या हैं? तो सबसे पहले तो ये टू से डिविजिबल नहीं है, थ्री से डिविजिबल है, तो prime factor is three. Three into three is nine, three into three is nine, three into three is nine and three into three is nine. तो एक प्राइम फैक्टर तो थ्री है। उसके बाद फिर ये थ्री से डिविजिबल है, तो three one times is three, three one times is three, three one times is three, three one times is three. अब ये थ्री से डिविजिबल नहीं है, ये इलेवन से डिविजिबल है, टू से भी नहीं है, थ्री से भी नहीं है, सिक्स से भी नहीं है, फाइव से भी नहीं है, ये डायरेक्टली इलेवन से डिविजिबल है। तो मैं कहूंगा eleven one times is eleven, zero, eleven, one times is eleven, एक सौ एक। और एक सौ एक अपने आप में प्राइम नंबर है, तो यहाँ पे one zero one is a prime number, ये किसी टेबल में नहीं आता, तो प्राइम नंबर्स की डेफिनेशन पता होनी चाहिए। One zero one one times is one zero one. तो इन्होंने सवाल पूछा था कि ऐसे कितने डिस्टिंक्ट प्राइम फैक्टर्स हैं फोर डिजिट नंबर के, तो मैं कहूंगा एक तो थ्री है, एक इलेवन है और एक एक सौ एक है। ये डिस्टिंक्ट प्राइम नंबर्स हैं जो इसके प्राइम फैक्टर्स हैं। तो यहां पर तीन प्राइम फैक्टर्स मुझे मिले जो कि डिस्टिंक्ट प्राइम फैक्टर्स हैं, इस कारण मैं आंसर बी ऑप्शन दे रहा हूं। क्लियर? तो यहां पर क्वेश्चन नंबर एटीन का आंसर है बी। चेक कर लें, देखिएगा, यस, ग्रीन टिक भी हमारा आया है बी ऑप्शन पे।
क्वेश्चन नंबर 18 के बाद लास्ट सेकंड क्वेश्चन इस वीडियो का, छोटी वीडियो थी, पूरी उम्मीद करता हूं आपने लास्ट तक इसको वॉच किया। क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है the value of zero multiplied with 17, any number multiplied with zero is zero. तो यहां पर आंसर है ए ऑप्शन। डन। तो यहां पे है हमारा आंसर ए, ये आ गया ग्रीन टिक। ठीक है, चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। सिंप्लीफाई दिस। तो देखिए 126 55 से मल्टीप्लाई हो रहा है, 126 45 से मल्टीप्लाई हो रहा है। ये वैरायटी अभी हमने पीछे की थी। तो यहां पे 126 multiplied with 55 added with 126 multiplied with 45। तो इनमें से 126 को कॉमन ले लो, ये आ गया 126, ब्रैकेट के अंदर आएगा 55 प्लस 45, ये है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। 55 प्लस 45 इज 100, और 100 को अगर मैं 126 से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरा आंसर आएगा 12,600, 12,600। 126 100 से मल्टीप्लाई हो गया, सिंपल। जो बात के जीरोस थे वो यहां लग गए। तो मैं कहूंगा यहां पे आंसर है सी ऑप्शन। तो क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर है सी। इस तरीके से आपने खत्म कर लिए हैं पूरे 20 क्वेश्चन, जो कि मुझे लगता था डेफिनेटली ये वैरायटी आपको आपके स्कूल एग्जाम में या स्कूल टेस्ट में इस वैरायटी में से देखने को मिलने वाली है। इसी तरह के अच्छे पैटर्न पाने के लिए हार्ड कॉपी और ई बुक फॉर्म में आप जल्दी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके फॉर्म फिलअप जब करेंगे तो Magnet Brains की टीम द्वारा आपको ये सब हार्ड कॉपीज और ई बुक्स प्रोवाइड कर दी जाएंगी, जहां पे most important questions, MCQ varieties, theory notes, इसी के साथ में मैं आपको बताऊं तो mock test papers, yes mock test papers with solution आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कि best quality content, best faculties के द्वारा ही आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टा और टेलीग्राम के थ्रू। अगर यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन आएगा, आप जल्दी से जल्दी इन वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। तो जितना जल्दी आप वीडियोस वॉच करेंगे उतने जल्दी आप तैयार हो जाएंगे। और शेयर जो करिए अपने दोस्तों के साथ, सो that आपकी तो हेल्प हो ही रही है, आप दूसरों की भी हेल्प कर पाए। क्लियर है? तो शेयर करना ना भूलिए, सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को, वीडियो को लाइक जरूर करिए, क्योंकि टीचर का मोटिवेशन वहीं से आता है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर इस पैटर्न को करते हैं कंप्लीट। मिलते हैं थर्ड चैप्टर में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Bye and take care.